फेंगशुई यानी कि चीन का वस्तु के अनुसार धन और सुख शांति बढ़ाने के लिए कई उपाय बताए गए हैं। इनके अपनाने से घर में हमेशा सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बना रहता है, साथ ही स्वास्थ्य को भी लाभ मिलता है। हम आपको अपने इस वीडियो में फेंगशुई की छह ऐसी चीजें बताने जा रहे हैं जिन्हें घर में रखना शुभ माना जाता है। पहली है, भाग्यशाली है तीन टांगों वाला मेढक। दोस्तों, तीन टांगों वाला मेढक बहुत भाग्यशाली माना जाता है। फेंगशुई के अनुसार मुंह में सिक्के लिए हुए तीन टांगों वाला मेढक की उपस्थिति बहुत महत्वपूर्ण होती है। इसे अपने घर के भीतर मुख्य दरवाजे के आसपास रखना चाहिए। मेढक को रसोई या शौच घर के भीतर ना रखें, ऐसा करना दुर्भाग्य को आमंत्रित करता है। दूसरी फेंगशुई वस्तु है समृद्धि के देवता है Laughing Bhddha. अगर आपको आर्थिक सफलता पाना है तो Laughing Bhddha निश्चित ही आपकी मदद करेगा। आपकी लिविंग रूम में मुख्य द्वार से तिरछी दिशा में एक Laughing Bhddha बैठा दें। ऐसा करने से घर में सुख और समृद्धि में बढ़ोतरी होगी। ध्यान रखें, Laughing Bhddha मुख्य द्वार के एकदम सामने ना रखें। बुद्धा समृद्धि के देवता हैं, इनकी मुस्कान में ही समृद्धि है। तीसरी फेंगशुई टिप्स है Golden Fish. फेंगशुई की मानता है कि घर में मछलियां रखने से सौभाग्य बढ़ता है। ये धन मान सम्मान में वृद्धि करने का एक कारगर उपाय है। Golden Fish अपने शयन कक्ष, रसोई घर अथवा शौच घर में कभी न रखें। मछली घर को अपने ड्राइंग रूम में रखें, इससे आपके घर में सुख और समृद्धि की बढ़ोतरी होगी। चौथी फेंगशुई वस्तु है ड्रैगन का जोड़ा। फेंगशुई के अनुसार ड्रैगन का जोड़ा समृद्धि का प्रतीक है। इनके पैर के पंजों के मोती सबसे ज्यादा ऊर्जा संजोए हुए होते हैं। फेंगशुई में ड्रैगन को चार दिव्य प्राणियों में गिना जाता है। ड्रैगन येंग यानी कि पुरुषत्व, हिम्मत और बहादुरी का प्रतीक। इसमें अपार शक्ति होती है। डबल ड्रैगन को यूं तो किसी भी दिशा में रखा जा सकता है, लेकिन पूर्व दिशा में रखना सबसे ज्यादा लाभदायक है। चीनी संस्कृति और फेंगशुई में ड्रैगन को बहुत सम्मान दिया जाता है और इसे शुद्ध मानते हैं। पांचवी फेंगशुई वस्तु है समृद्धि लेकर आते हैं तीन सिक्के। फेंगशुई के अनुसार घर के दरवाजे में लाल रिबन से बंधे सिक्के लटकाने से घर में धन और समृद्धि आती है। ध्यान रखें, सिर्फ तीन सिक्के ही लगाएं और वह भी दरवाजे के अंदर की ओर। बाहर सिक्के लगाने से लक्ष्मी द्वार पर ही ठहर जाती है। सिक्के हमेशा मुख्य द्वार पर ही लगाना चाहिए। और छठी फेंगशुई टिप्स है खुशहाली का प्रतीक है कछुआ। फेंगशुई में कछुए को बहुत शुभ माना जाता है। इसे घर में रखने से कामयाबी के साथ साथ धन दौलत और खुशहाली भी आती है। कछुए को ऑफिस या मकान की उत्तर दिशा में रखना चाहिए। ध्यान रखें, कछुए को जब भी रखें तो उसका चेहरा अंदर की ओर होना चाहिए, तभी दिशा शुभ होगी। इसे जोड़े में कभी भी अपने घर में नहीं रखें। तो आशा करता हूँ फेंगशुई टिप्स पर बनाया गया हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर जो आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे वीडियो के बारे में कमेंट कीजिए कि आपको यह कैसा लगता है। और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।